नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. 6 अक्टूबर को नवरात्र का आठवां दिन है और माता महागौरी की पूजा होगी। अष्टमी तिथि के दिन अगर कन्या पूजन आप करते हैं तो आठ वर्ष की कन्या का पूजन कीजिए और चरण धुलाकर भोजन करवाइए। फिर उनसे आशीर्वाद भी लीजिए, दक्षिणा भी दें। दक्षिणा में बच्चों के खेलने वाली सामग्री जिससे बच्चे प्रसन्न हो वैसी ही चीज़ें दीजिएगा। वैसे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं महा उपाय की और आज का महा उपाय देखिए, इसके पीछे मान्यता है। माता महागौरी भगवान शिव के प्राप्ति के लिए इन्होंने कठोर तपस्या की थी, जिससे इनका शरीर काला पड़ गया था। जब भगवान शिव ने दर्शन दिया तब उनकी कृपा से इनका शरीर अत्यंत गौर वर्ण का हो गया और इससे ही इनका नाम महागौरी पड़ गया। और ऐसा माना जाता है माता सीता ने भी राम जी को पाने के लिए महागौरी की आराधना की थी। माता गौरी श्वेत रंग की हैं और श्वेत रंग में इनका ध्यान करना अत्यंत फलदायी है। यानी आप श्वेत वस्त्र अगर पहन सकते हैं तो पूजा करें, पहनकर बहुत अच्छी है। वैसे तो इनकी पूजा बहुत तरीके से की जाती है, खासकर अगर विवाह संबंधी कोई परेशानी है तो कैसे पूजा करें उसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा हमारे अगले वीडियो का। लेकिन आज हम बताएंगे एक नारियल का उपाय। नवरात्र के दिन दिनों में कम से कम महाअष्टमी के दिन नारियल का विशेष महत्व होता है। लेकिन नारियल सिर्फ चढ़ाने से नहीं होता, बल्कि इसका विशेष उपाय कीजिएगा तभी तो आपको उचित फल मिलेगा। तो चलिए हम बता दें आपको, माता गौरी को आप आठवें स्वरूप जो है माता महागौरी को एक नारियल भोग लगाइए। और ये नारियल फोड़ना नहीं है, बल्कि जटा वाला नारियल ही लीजिएगा और इस नारियल को आप माता गौरी के अर्पित कर दें। वैसे तो महाअष्टमी के दिन मंदिर में अगर आप एक नारियल यूं ही अर्पित कर छोड़ देते हैं, यानी आप दान कर देते हैं, मंदिर में अर्पित कर छोड़ देते हैं, तो यकीन मानिए जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। क्योंकि नारियल को श्री भी कहा जाता है और श्री धन भी है। तो यानी आप महागौरी के शरण में हैं, नारियल अर्पित कर रहे हैं, तो इससे ज़्यादा भला क्या चाहिए। दूसरी बात, आपको इस दिन करना क्या है, एक नारियल तो आप महागौरी के चरणों में अर्पित जरूर कीजिएगा। अगर आप चाहें तो इसी नारियल को उठाकर अपने सर से एक बार या सात बार वार लें, दाहिने या बाएं ये मान्यता नहीं रखता। हाँ, आप मंदिर में भी ऐसा कर सकते हैं। और फिर आप इस नारियल को एक बार में फोड़ दें। अगर आपको लगता है एक बार में नहीं फूटा, लेकिन हाँ एक बात जान लें, एक बार में नहीं फोड़ने से फिर उसका फल आपको नहीं मिलता है। तो ऐसे में अगर आपको लगता है कहीं नहीं फूटा तो।
तब ऐसे में इस नारियल को पीपल के वृक्ष के नीचे रख दें और पीछे मुड़कर मत देखिएगा। और हाँ, जब आप इस नारियल को देवी को अर्पित कर रहे हैं, सर से वार रहे हैं, इस समय अपनी मन्नत जरूर मांगिएगा। ये मन्नत आपकी जरूर पूरी होगी। तो दोस्तों, इस बार माता रानी को प्रसन्न कीजिए और मनोकामना आपकी निश्चित रूप से पूरी होगी। हर हर महादेव। फिर मिलेंगे।